देखिए भाई students, R P public school Jogither के जो ये जो चैनल है सर का, इस चैनल पे मैं आपको आज मैथ में टॉपिक है मेरा आज का डिफरेंशियल अवकलन पढ़ाऊँगा और उसमें मैं ये क्वेश्चन करा रहा हूँ। बहुत सारे क्वेश्चन कराऊँगा, क्रम से करा रहा हूँ ताकि अवकलन आपकी समझ में आए, अच्छा सीख पाएँ। एकदम बीच से अगर क्वेश्चन उठा लेता और बड़े छोटे, मैंने क्रम ध्यान में रख के करा रहा हूँ आपको ताकि आप पहले छोटा फिर उससे बड़ा फिर एक क्रम से समझ पाएँ आप। ठीक है, तो शुरू करते हैं। आज के ये क्वेश्चन है, शुरू करते हैं, समझाते हैं आपको। तो देखिए पहला क्वेश्चन मैं ये कर रहा हूँ, सारे क्वेश्चन में मुझे क्या फाइंड करना है पहले तो आप ये याद करो कि मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, सभी क्वेश्चन में हमें dy बटे डी एक्स ज्ञात करना है। ये सब बच्चे मतलब ये आप समझ लीजिए क्या करना है इनमें ज्ञात, dy बटे डी एक्स निकालना है। आप जानते हैं कि dy by D x अवकलन होता है। अब हमने क्या किया, इन सवालों को समझाने से पहले हमने एक क्वेश्चन आपको समझाया कि अवकलन क्या चीज है। जैसे हमने एक सवाल बनाया, अपनी तरफ से बनाया कि y बराबर अगर एक्स स्क्वायर हो और इसका अवकलन करने को कहे तो आपको सबसे पहले लिखना होता है बच्चों dy बटे डी एक्स, और एक्स स्क्वायर का जब अवकलन करेंगे तो आप लिख देंगे d बटे डी एक्स एक्स स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, इसका टू एक्स हो जाएगा। घात पहले आती है, जो जो डिजिट है, जो पावर होती है वो पहले ले लेते हैं और उस पावर में से एक पावर को क्या करते हैं, कम कर देते हैं। माने दो पावर है, ये दो है, इसमें से एक कम करोगे तो एक रह जाएगी। दो माइनस वन ऐसे करके देख लो, दो माइनस वन बराबर ये हो गई आपकी दो एक्स। तो आपको ये पावर इसमें कम करनी है। बीच बीच में मैं ये सबसे मेन सूत्र है, कहने का मतलब मेन फार्मूला है कि घात डिजिट जो पावर है उसको पहले ले लो और उसमें एक कम कर दो। तो अब मैं सारे सवाल हल कर रहा हूं, आपको बीच बीच में सबके फार्मूले बताता रहूंगा, छोटे छोटे फार्मूले, कोई टफ नहीं है। पहला क्वेश्चन मैंने उठाया, पहला क्वेश्चन है y बराबर sine x square plus five. तो आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपका डी बाई डी एक्स, फिर आप लिखेंगे डी बटे डी एक्स, लिखेंगे sine x square plus five. अब साइन का क्या होता है, साइन का कॉज एक्स होता है, साइन का कॉज एक्स होता है। इस पूरे को, ये जो डिजिट है, ये जो आप देख रहे हैं साइन के आगे ये जो एंगल में लिखा है, क्योंकि साइन के आगे थीटा होता है तो इसी को थीटा मान लो, तो ये जो पूरा थीटा है या एक्स है, इस पूरे को हम कैसे ट्रीट करेंगे, ये पूरा एक्स मान लेंगे तो ये पढ़ने में आ जाएगा साइन एक्स। अब देखो हमें फार्मूला पता है, फार्मूला पता है डी बटे डी एक्स साइन एक्स का क्या होता है, कॉज एक्स होता है, तो इसका हम कॉज एक्स लिख देंगे। तो इसका क्या हो गया, कॉज एक्स हो गया, तो लिख दो कॉज एक्स। अब इसका दोबारा करेंगे, इसका डिफरेंशियल दोबारा करेंगे, कैसे करेंगे, तो हम लिख देंगे डी बटे डी एक्स, X square plus five. अब ये हो जाएगा cos x square plus five और इसका करेंगे तो इसका हो जाएगा टू एक्स और टू एक्स यहाँ नहीं, यहाँ लिख देंगे। और इसका हो जाएगा ज़ीरो तो ज़ीरो लिखा नहीं जाता तो ये आंसर हो गया। कितना आसान सवाल था ये डी वाई बटे डी एक्स आ गया। इसी प्रकार से दूसरा करके दिखा रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा है बाई बराबर कॉज साइन एक्स। अब इसका करेंगे तो लिखेंगे सबसे पहले डी वाई बटे डी एक्स, डी बटे d x cos sine x. अब कॉज साइन एक्स का क्या होता है, जैसे साइन का कॉज होता है ऐसे ही कॉज का साइन होता है, तो इसका साइन हो जाएगा, लेकिन बस ध्यान रखना है माइनस का होता है तो साइन एक्स। ये पूरा एक्स है, इस पूरे को एक्स मान लो, इसको एक्स की तरह पढ़ने में तभी तो आएगा भाई। कॉज साइन एक्स मत पढ़ो, ऐसे पढ़ो कॉज एक्स, ये पूरा एक्स है तो कॉज एक्स, कॉज एक्स का साइन एक्स। आप डी बाई डी एक्स लिख दो। अब ये जो साइन एक्स है इसका फिर से कर लो भाई, कॉज एक्स का ये, इसका साइन एक्स का फिर करो, तो साइन एक्स का क्या होता है, साइन एक्स का कॉज एक्स होता है, तो कॉज एक्स लिख दो और ये ऐसे ही उतार दो और माइनस पहले ही लगा दो, तो ये डी बाई डी एक्स की वैल्यू आ गई, क्योंकि हमें सभी में डी बाई डी एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। नेक्स्ट बताता हूं मैं आपको तीसरा क्वेश्चन। तीसरा है वाई बराबर sine A x plus B, तो इसका भी आप करेंगे d y over d x upon d बटे डी एक्स और फिर लिखेंगे sine A x plus B. अब साइन का फिर से आपको मालूम है साइन का कॉज होता है, तो आप लिख दो cos A x plus B. अब डी बटे d x A x plus B का फिर से कर दो, तो ए एक्स प्लस बी का क्या करोगे, साइन एक्स का लिख दो cos A x plus B, और इसका आप दोबारा करें तो देखो बी सिंगल कांस्टेंट है, अचर पद है, अचर पद का जीरो हो जाएगा तो इसका हो जाएगा वन, एक्स का वन हो जाएगा तो ये ए आएगा, तो सिर्फ क्या देगा ये, ये हमें ए देगा, तो आप यहाँ ए लिख दो। अब ये ए यहाँ लिख दो तो आ जाएगा A cos A x plus B, तो ये आपका आंसर आ गया। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं चौथा। चौथा है बाई बराबर sine A x plus B और cos C x plus D. इसमें क्या नियम होता है, इसमें नियम होता है डी बाई बटे डी एक्स, सबसे नीचे वाला पहले लिखते हैं cos C x plus D का करते हैं, फिर लिखते हैं डी बटे डी एक्स, फिर इस वाले का करते हैं सबसे ऊपर जो होता है sine A x plus B, फिर बीच में माइनस आता है, फिर इसी को रिपीट कर देते हैं sine A x plus B, फिर लिखते हैं डी बटे डी एक्स, और जिसको छोड़ा था उसका फिर से करते हैं cos C x plus D.
और बटे में जो ये टर्म है ये इसका स्क्वायर होता है। देखो फिर से बता दें, जो अंश और हर, जो हर है उसे छोड़ देते हैं, फिर इसका अवकलन करते हैं, फिर इसे छोड़ देते हैं, फिर इसका अवकलन करते हैं, और नीचे वाले का स्क्वायर होता है। फिर से सुनिए, नीचे वाला यहाँ आएगा, ये वाला यहाँ आएगा, फिर ये रिपीट होगा, ये वाला यहाँ आ जाएगा, इसका स्क्वायर हो जाएगा। अब आप लिखोगे डी वाई बटे कॉज, इसका होगा नहीं क्योंकि डी बटे डी एक्स के जो इस साइड में है, जो लेफ्ट साइड में है उनका नहीं होता, राइट साइड वालों का होता है, तो इस वाले का करेंगे नहीं, तो इसे ऐसे ही लिख दो। इसका क्या हो जाएगा, साइन एक्स है, इसको पूरे को एक्स मान लो, तो साइन एक्स का होता है कॉज एक्स। अब इसका दोबारा करोगे तो ये क्या देगा, ये ए देगा, वो यहां लिख दो। ऐसे ही इसका होगा नहीं क्योंकि लेफ्ट साइड में है। कॉज का होता है साइन, तो साइन हो जाएगा, सी एक्स प्लस डी हो जाएगा। अब सी एक्स का दोबारा करोगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, और सी का सी देगा सिर्फ ये, तो सी यहां लिख दो। और ये चूंकि कॉज है तो ये माइनस देगा, और माइनस ऑलरेडी है तो प्लस हो जाएगा। और नीचे ये आपका क्या लिख दोगे, ऐसे ही, बस ये हल हो गया, ये आपका आंसर आ गया। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन कर रहे हैं, बाई बराबर है कॉज रूट एक्स। देखो बच्चों इसमें रूट एक्स आ रहा है, इसका मैं अलग करके दिखा देता हूं, एक छोटा सा क्वेश्चन बना लेता हूं यहाँ पे, ये अलग से क्वेश्चन बना रहा हूं, इसका इस, इतने हिस्से का रूट एक्स का करके दिखा रहा हूं ताकि यहां दिक्कत ना हो। तो आप एक क्वेश्चन बना लो रूट एक्स, रूट एक्स का मतलब ये होता है जिसके ऊपर रूट होता है उसकी घात हाफ होती है। अब लिखो डी बाई डी एक्स, मैंने आपको बताया तो जो पावर होती है वो पहले ले लेते हैं, जो पावर होती है वो पहले ले लेते हैं, तो पहले आ गई, और इसी में से एक कम कर देते हैं तो एक माइनस कर दो, तो जब एक माइनस करोगे तो माइनस का हाफ बचेगा। माइनस का हाफ का मतलब क्या होता है, माइनस का हाफ का मतलब होता है ये रूट में होगा और नीचे होगा हर में, तो इसका ये अब गुणा कर लो तो ये टू रूट एक्स आया। तो ये आप याद कर लो कि रूट एक्स का, यानी कि हमें ये पता चला कि रूट एक्स का जो रिजल्ट आता है वो ये आता है। अब इस चीज का हम फायदा उठाएंगे हर सवाल में, जितने भी रूट एक्स के क्वेश्चन आएंगे उनमें हम इस चीज का डायरेक्ट लिखा करेंगे, ये डायरेक्ट। तो इसका हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स, डी बटे डी एक्स, ये हो जाएगा कॉज रूट एक्स। अब कॉज रूट एक्स का क्या होता है, साइन रूट एक्स होता है। अब फिर से रूट एक्स का दोबारा करोगे, अब रूट एक्स का दोबारा आपको करना नहीं है, आप ये याद कर लो, ये रट लो, ये हमेशा याद रखो कि रूट एक्स को तो ये लिख दो, तो रूट एक्स की जगह ये लिख दो one upon two root x, और ये ऐसे ही लिख दो, माइनस ये लगा दो, इसकी गुणा ऊपर चाहे तो ऐसे ही लिख दो, ये भी आंसर हो गया, और चाहो तो एक और लाइन बढ़ा लो, इसकी मल्टीप्लाई कर दो इसमें।
ऐसे लिख सकते हो, ये डी बाई डी एक्स तो चल ही रहा है, तो ये आंसर हो गया। कोई बात नहीं, इससे एक ही बात है, यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, ये भी कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने आपको इतने क्वेश्चन बता दिए। देखिए एक ये करा दिया, ये दो तीन चार पाँच, पाँच क्वेश्चन करा दिए, और इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए अभी और बताएंगे। देखिए स्टूडेंट्स, जो क्वेश्चन अभी कराए थे उनके ठीक बाद ये देखिए, इनमें भी डी बाई डी एक्स ज्ञात करना है, माने टॉपिक है हमारा अवकलन, तो जाहिर है सभी में डी बाई डी एक्स ही ज्ञात करना होता है। ये हम फिर से इस सवाल उसके आगे को क्वेश्चन ही है, हम इसको करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में उतार रहा हूँ, two x plus three y बराबर है साइन एक्स। तो हमें अवकलन करना है, कैसे करेंगे, तो इसका अवकलन करेंगे तो टू एक्स का तो टू आएगा, क्योंकि x का वन हो जाएगा ना, इसकी पावर वन है, आप, आप पहले लोगे घात तो जीरो बचेगी, जीरो का वन होता है, प्लस थ्री, और बाई का तो होता है डी वाई बटे डी एक्स, और साइन एक्स का क्या होता है अभी बताया था, कॉज एक्स होता है। आप थ्री ऐसी रहने दो, डी वाई बटे डी एक्स ऐसी रहने दो, ये कॉज एक्स उतार लिया और ये थ्री, ये टू जो है वो इधर आ गया, ये हो गया डी वाई बटे डी एक्स, ये आपका हो गया cos x minus two upon ये थ्री नीचे चला गया, तो ये आपका आंसर आ गया। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन करते हैं, question seven, a x plus b y square cos y. अवकलन करेंगे तो इसका x का तो वन हो जाएगा, तो इसका a आएगा, इसका हो जाएगा b, और बाई स्क्वायर का क्या होगा टू बाई, और क्या आएगा डी वाई बटे डी एक्स, इसका क्या आएगा साइन बाई, और बाई का फिर करेंगे तो आएगा डी वाई बटे डी एक्स। अब देखिए जो एक जैसे टर्म है, इसमें भी डी वाई है, इसमें भी डी वाई है, तो ये पास पास कर लो, इसे सही से लिख लो टू बी वाई, तो इसे लिखेंगे two b y d y बटे डी एक्स। इस वाले को इधर ले आएंगे तो माइनस पहले ही है तो प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा साइन बाई डी वाई और डी एक्स, और ये जो ए है वो इधर ले जाएंगे। अब आप इसमें डी वाई डी एक्स को क्या कर सकते हो, कॉमन ले सकते हो, तो डी वाई डी एक्स हमने कॉमन ले लिया, कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा टू बी वाई बचेगा, प्लस का साइन बाई बचेगा और माइनस का ए बचेगा। डी बाई डी एक्स को यहीं रोक लेंगे और माइनस का ए ऐसे ही लिख देंगे, उसके साथ में जो भी है वो सब नीचे चला जाएगा, तो two b y plus sine y, ये आंसर आ गया। इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, x y plus y square बराबर टेन एक्स और प्लस वाई। कैसे हल करेंगे? देखिए इसमें देखो दो दो डिजिट मल्टी, तो पहला पद इसे मान लो, दूसरा पद इसे मान लो। ऐसा इसलिए करा गया क्योंकि आप देख रहे हैं सब में एक पद होता था, सिंगल पद होता था। देखो ये दो नहीं है, जैसे यहाँ पे दो है, मैं यहाँ दो बोल रहा हूँ तो स्टूडेंट आप, आप सोच रहे होंगे कि दो तो यहाँ पर भी है, लेकिन यहाँ दो नहीं एक ही है, क्योंकि ये तो अचर है ना, तो अचर पद को तो माना नहीं जाता, ये तो कांस्टेंट है, ये तो ऐसे ही रहेगा, तो ये एक ही तो पद है। यहाँ पर दो माने जाएंगे क्योंकि दोनों ही वेरिएबल हैं, दोनों ही चर हैं, एक्स भी चर है और वाई भी चर है, माने वेरिएबल हैं। तो इस दशा में हम इनको एक को पहला मान लेंगे, एक को दूसरा मान लेंगे। तो यहाँ पर मेथड कौन सा लगेगा, गुणा वाला लगेगा। तो इसको एक्स को छोड़ देंगे, फिर लिखेंगे डी बटे डी एक्स और वाई का करेंगे, फिर वाई को छोड़ देंगे, फिर डी बटे डी एक्स लिखेंगे और इस एक्स को करेंगे। ये नियम लगाते हैं। इसी प्रकार इसका तो पता ही है आपको, ये जो पावर है वो पहले आ जाएगी, तो two by d by d x हो जाएगा, और टेन का होता है सेक स्क्वायर एक्स, ये फार्मूला है टेन का, रट याद कर, याद हो कर लीजिए, टेन एक्स का तो सेक स्क्वायर एक्स होता है। और ये जो बाई है इसका फिर से हो जाएगा डी बाई बटे डी एक्स। बहुत आसान फार्मूला है, टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा। अब देखिए इन दोनों जो बराबर के इधर है उसका हल, उसका जो सॉल्व है, उसका जो सॉल्यूशन है वो यहाँ से यहाँ तक है, और इधर वाले का ये है बराबर के उधर का। अब देखो इनमें क्या है, इनमें अभी हमने हल तो नहीं किया है, लिख दिया है, अब हल करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे आगे। तो x ऐसी रहेगा और इसका हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स। इसी प्रकार ये हो जाएगा वाई और इसका हो जाएगा वन, वन को लिखना ही नहीं है, ये हो जाएगा टू वाई और डी वाई बटे डी एक्स, ये हो गया। अच्छा ये ऐसे ही रहा sec square x plus d y बटे डी एक्स। अब जितने भी डी वाई डी एक्स हैं, ये d y d x term है, ये भी डी वाई डी एक्स है, ये भी, ये एक तरफ ले आओ सबको। तो हमने क्या करा, सब डी वाई डी एक्स को एक साइड में कर लिया, तो x d y d x, x d y d x. अब उसके पास में कौन सा लिखो, ये वाला two y d y d x, two y d y d x, और उसके पास में कौन सा लिखोगे, ये वाला, तो ये इधर ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा। अब बचा कौन, उधर तो बचा सेक स्क्वायर एक्स, तो लिख दो, और इधर ये यूज हो गया, ये भी यूज हुआ, ये यूज नहीं हुआ, इसको उधर फेंक दो। अब d by d x common है तो बचेगा एक्स प्लस का बचेगा टू वाई और माइनस का यहाँ कुछ भी नहीं है तो यहाँ वन मान लेंगे तो यह वन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। अब ये पूरी चीज नीचे चली जाएगी, तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर sec square x minus y upon x plus two y minus one, ये आंसर आ गया। थोड़ा बड़ा था, कोई इतना कठिन नहीं था। क्वेश्चन नंबर नाइन कर रहे हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन है x square x y y square hundred, d by d x बताना है, तो इसका हो जाएगा टू एक्स। इसमें फिर से वही पहला पद ये मान लेंगे, दूसरा ये मान लेंगे, क्योंकि दो पद है तो एक्स को छोड़ देंगे, दूसरे का करेंगे, दूसरे को छोड़ देंगे, पहले का करेंगे, इसका करेंगे। इसका कैसे होगा, इसका तो टू बाई हो जाएगा और डी बाई डी एक्स लिख देंगे, क्योंकि ये कांस्टेंट है तो इसका जीरो हो जाएगा। अब इसमें से डी बाई डी एक्स देखो, अब देखो इसे सॉल्व कर ले रहे हैं, ये टू एक्स हो गया, ये आपका हो गया x d by d x, ये हो गया बाई, ये वन हो गया तो वन तो लिखा नहीं जाएगा, plus two d by d x बराबर zero. D by d x common आ रहा है इनमें, तो d by d x common ले लो, d by d x common ले लो, तो कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, एक्स प्लस बचेगा टू बाई, इसे उधर ले जाओ, ये भी उधर ले जाओ, डी बाई डी एक्स ऐसे ही लिख दो, इसमें से माइनस कॉमन ले लो तो बचेगा बाई प्लस टू एक्स, और ये चीज नीचे चली जाएगी, ये आपका आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर टेन करते हैं, तो टेन थोड़ा सा बड़ा है, इसको यहाँ पे करते हैं, यहाँ करते हैं। देखिए question number ten, x cube x square by x cube x square by x cube x cube x square by x y square plus y cube y cube equal to eighty one. करते हैं सॉल्व। तो देखो ये इसका हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, भाई डिजिट पहले आ गई, जो पावर है पहले आ गई, और इसमें से एक कम हो गई। एक्स स्क्वायर को छोड़ दिया, डी बाई डी एक्स का कर लिया, एक्स स्क्वायर को छोड़ दिया, इसका कर दिया बाई का, अब बाई को छोड़ दिया और एक्स स्क्वायर का कर लिया। इसी प्रकार से एक्स को छोड़ दिया, इस एक्स को छोड़ दिया, <laughs> तो क्या करेंगे, डी बटे डी एक्स बाई स्क्वायर का करेंगे, बाई स्क्वायर को छोड़ देंगे, किसका करेंगे, इस एक्स का करेंगे, और इस बाई क्यूब का करेंगे। तो बाई क्यूब का मैं लिख दे रहा हूं three y square d y upon d x, और इसका तो जीरो हो जाएगा।
फिर से देखें, देखो इसका थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स स्क्वायर को हमने छोड़ दिया, इस बाई का कर लिया, इस बाई को छोड़ दिया, एक्स स्क्वायर का कर लिया, एक्स को छोड़ दिया, बाई स्क्वायर का करेंगे, बाई स्क्वायर को छोड़ दिया, एक्स का करेंगे, बाई क्यूब का थ्री बाई स्क्वायर हो गया, डी बाई डी एक्स हो गया, बराबर इसका जीरो हो गया, कांस्टेंट है। थ्री एक्स स्क्वायर ऐसे ही लिख दिया, एक्स स्क्वायर लिख दिया, डी बाई डी एक्स लिख दिया, ये इसका टू एक्स हो जाएगा तो टू एक्स वाई लिख दिया, टू एक्स इसका होगा, वाई ये है, इसका हो जाएगा two x y, two y पहले आएगा तो टू एक्स वाई हो जाएगा, और वाई का फिर करेंगे तो हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स। इसी प्रकार वाई स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, इसका वन हो जाएगा, वन लिखने की जरूरत नहीं है, और ये हो जाएगा three y square d y बटे डी एक्स बराबर zero. D y d x common आ गया, कॉमन लोगे डी वाई डी एक्स तो एक्स स्क्वायर बचेगा, और क्या बचेगा, टू एक्स वाई बचेगा, क्या बचेगा, थ्री वाई स्क्वायर बचेगा, बराबर में कौन कौन बचे, ये थ्री एक्स स्क्वायर उधर फेंक दो भाई, थ्री एक्स स्क्वायर को उधर ले जाओ, इसको भी उधर ले जाओ, इसको भी उधर ले जाओ, सब माइनस के हो गए क्योंकि सब इधर प्लस थे। डी बाई डी एक्स को छोड़ दो, ये पूरी लाइन उतार लो, इसमें से माइनस कॉमन ले लो तो बचेगा three x square two x y y square, और ये पूरी चीज नीचे आ जाएगी x square two x y plus three y square, ये आंसर हो गया। स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, sine square y plus cos x y equal to k. सब डी बाई डी एक्स ही फाइंड करना है सब में, तो इसीलिए मैंने वो मिटाया नहीं, वही लिखा हुआ है। तो अब देखो साइन कैसे करेंगे भाई, जो पावर है वो पहले आएगी, तो इसका हो जाएगा two sine y, two sine y हो गया, पावर पहले आ गई टू साइन वाई। अब साइन वाई का क्या होगा, साइन वाई का होता है कॉज वाई, साइन वाई का कॉज वाई हो गया। अब बाई का करेंगे तो बाई का क्या हो जाएगा, डी वाई बटे डी एक्स हो जाएगा। इसी प्रकार प्लस कॉज वाई का करेंगे तो कॉज वाई, भाई कॉज ये एक, इसको एक मानो ना, जैसे ऐसे देखो लिखा तो कॉज एक्स वाई है, लेकिन हम कॉज एक्स वाई अगर पढ़ेंगे तो अवकलन नहीं कर पाएंगे इसका। इसको हम एक अक्षर से डिनोट करेंगे, माने इसको एक मानो, कोई एक टर्म मान लो, तो मैंने इसे मान लिया कॉज एक्स, इस पूरे को एक्स मान लिया, तो कॉज एक्स का तो साइन एक्स होता है तो मैं साइन एक्स लिखूंगा ना, और माइनस का होता है तो मैं माइनस का क्या लिख दूंगा, माइनस का साइन एक्स, एक्स का मतलब एक्स वाई, ये मैंने लिख दिया। अब एक्स वाई का फिर करूंगा तो एक्स वाई का कैसे करते हैं, एक्स वाई का तरीका क्या होता है, एक्स को छोड़ूंगा, वाई का करूंगा, वाई को छोड़ूंगा, एक्स का करूंगा, बंद हो गई ब्रैकेट, और इसका तो जीरो हो जाएगा। अब ये हो गया two sine y cos y d by d x plus minus minus plus minus minus sine x y, और इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा एक्स, तो ऐसे ही रहेगा डी बाई डी एक्स, और ये वन हो जाएगा तो सिर्फ बाई लिखेंगे बराबर जीरो। अब आप देख रहे हो ये, ये इसके साथ भी है और ये इसके साथ भी है, अंदर मल्टीप्लाई होगा इसका। कैसे मल्टीप्लाई होगा, तो सबसे पहले तो ये लिख दो two sine y cos y d by d x. अब इसका अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा एक्स, सबसे पहले क्या आएगा एक्स, और sine x y d by d x multiply हो गया अंदर, और इसके पास में भी लिख गया। अब इसका अंदर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा बाई माइनस है ना, minus plus minus y sine x y बराबर जीरो। अब इसमें d by d x common आ रहा है, देखो ये, ये वाला यहां से यहां तक इसमें डी बाई है, डी बाई डी एक्स है, और इसमें भी डी बाई डी एक्स है, तो कॉमन ले लो। तो ये बचेगा two sine y, two sine y cos y minus x sine x y, sine x y bracket बराबर, ये टर्म बची, इसको उधर ले जाओ तो ये प्लस हो जाएगी। अब ये डी बाई डी एक्स ऐसे ही रहेगा और ये ऐसे ही लिख देंगे बाई साइन एक्स वाई, और ये सब नीचे आ जाएगा two sine x sine y और cos y x sine x y. ये साइन टू वाई भी होता है, चाहो तो इसकी जगह एक लाइन और बढ़ा लो, यहां बढ़ा दो बाई साइन एक्स वाई, ये साइन टू वाई लिख दो इसकी जगह। ये पूरा फार्मूला होता है साइन टू वाई की, तो मैं इस पूरे की जगह साइन टू वाई लिख रहा हूं और ये ऐसे ही रहने दो। तो ये आपका आंसर आ गया। ये यहाँ फार्मूला लगा दिया, साइन सूत्र होता है two sine x cos x, two sine x cos x sine two x, तो यहाँ एक्स तो है नहीं, बाई में है तो बाई लिख दिया, अगर एक्स में होता तो एक्स लिख देते।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं बाई ट्वेल्व, देखें बाई बराबर है sine inverse two x one plus x square. इसको क्या, कैसे करें, क्या करें, इसको देखो अगर पूरे को एक्स माने थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो इसमें हम क्या करते हैं, इजी करने के लिए एक्स बराबर मान लेते हैं। माना एक्स बराबर टेन थीटा, एक्स बराबर टेन थीटा मान लेंगे, इससे आसान हो जाएगा। ये तरीका जो मान के करने वाला तरीका है ना, इजी है ये, इससे क्वेश्चन सरल हो जाता है, इजी हो जाता है, इसलिए ये विधि लगाएंगे, ये मेथड इसलिए यूज कर रहे हैं। तो वाई बराबर sine inverse two tan theta, क्योंकि जहां जहां एक्स है वहां वहां हम टेन थीटा रख देंगे, क्योंकि हमने एक्स के बराबर में मान लिया है ना, तो यहाँ पे भी रखेंगे। अब ये जो इतनी चीज है ये इधर का नहीं, मैं देखो इसको ब्रैकेट में कर देता हूँ ताकि अच्छा समझ में आए। तो ये साइन टू थीटा के बराबर होता है, ये होता है साइन टू थीटा के बराबर। अब देखिए ये इनवर्स है और ये विदाउट इनवर्स वाला, इसमें तो इनवर्स है नहीं, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, तो बाई बराबर आ जाएगा सिर्फ टू थीटा। अब बाई बराबर टू थीटा आ गया, टू ऐसी रहा, थीटा का मान यहाँ से निकाल लें तो थीटा बराबर क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स आ जाएगा। टेन इनवर्स एक्स आ गया। अब टेन इनवर्स एक्स का सूत्र क्या होता है, फार्मूला क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स का होता है वन प्लस एक्स स्क्वायर, इसका ये होता है, टू ऐसे ही रहा, इसका फार्मूला में वन प्लस वन अपॉन होता है इतना, तो ये आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कर रहे हैं। थर्टीन है बाई बराबर कॉज इनवर्स, बाई बराबर cos inverse one minus x square one plus x square. तो इसमें भी वही कॉम्प्लिकेटेड ना हो, कठिन ना हो, सरल हो, तो एक्स बराबर टेन थीटा मान लो। एक्स बराबर टेन थीटा की जगह हम कुछ और भी मान सकते हैं, लेकिन सवाल और दूसरे तरीके के होंगे तब मानेंगे। इनमें ये सब टेन थीटा से ही होंगे, क्योंकि टेन थीटा का फार्मूला इनमें बनना है, इसलिए टेन थीटा से कर रहे हैं। अगर टेन थीटा से नहीं बनता तो कुछ और रखते हैं, लेकिन टेन से बनना है तो इसीलिए टेन रखेंगे। तो बाई बराबर क्या हो जाएगा, cos inverse one minus tan square theta one plus tan square theta. Y बराबर क्या हो जाएगा, कॉज इनवर्स, ये हो जाएगा कॉस टू थीटा के बराबर। अब देखिए इनवर्स है और ये बिना इनवर्स, विदाउट इनवर्स वाला है, कैंसिल आउट हो गए, तो वाई बराबर क्या बचा, टू थीटा बचा। फिर वाई बराबर टू ऐसे ही रहा, थीटा की जगह यहां से निकाल लो टेन इनवर्स एक्स, तो इसका क्या हो जाएगा, डी वाई बटे डी एक्स, फिर से टू ऐसे ही रहा, इसका वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये आंसर हो गया। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं।
y बराबर है sine inverse one minus x square one plus x square. फिर से वही x बराबर टेन थीटा मानेंगे तो लिखेंगे y equal to sine inverse one minus tan square theta one plus tan square theta. अब फिर से ये फार्मूला बन गया, y बराबर sine inverse cos two theta का बना। अब देखो ये कैंसिल नहीं हो सकते क्योंकि ये साइन है ये कॉज है। तो ये देखो फार्मूला होता है, एक फार्मूला होता है साइन 90 माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, एक होता है कॉस 90 माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। तो मैं इसको साइन में लिख देता हूं। तो मैं भाई दो फार्मूले हैं, आप इन दोनों को, दोनों का मैंने यूज करना आना चाहिए आपको, किस तरीके से हम यूज करेंगे। तो देखो हमने क्या लिखा, हमें एक जैसे करने हैं, हम ये चाह रहे हैं ये जो कॉज है ये भी साइन बन जाए, ये कॉज है ये साइन बन जाए तो बन जाएगा। देखो हम क्या लिखते हैं, बाई बराबर हमने ऐसे लिखा sine sine ninety minus two theta. अब देखो हम आप कहोगे कि सर ये तो गलत कर दिया आपने, ये सर ऐसे कैसे लिख सकते हैं? देखो लिख सकते हैं, देखो sine 90 minus theta, sine 90 minus theta बराबर कॉस टू थीटा। देखो यहाँ से साइन 90 माइनस थीटा बराबर कॉस, क्योंकि अगर मैं इसमें फार्मूला लगा दूंगा तो ये फिर से कॉस बन जाएगा, तो इसकी जगह मैं ये लिख सकता हूँ क्योंकि ये फिर से वही दे देगा, तो बैक आ रहा है नहीं, इस चीज इससे फिर से वही चीज बन जा रही है, तो इसका मतलब ये सही है। अब आप ध्यान से देखो, अब इसमें क्या फायदा है। अब देखिए हमें इससे फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा साइन कैंसिल हो जाएंगे, पहले कैंसिल नहीं हो रहे थे, अब ये देखो कट गया, एक इनवर्स और एक बिना इनवर्स वाला, तो ये हो जाएगा बाई बराबर हो गया साइन, ये तो साइन कैंसिल होगा तो 90 माइनस टू थीटा बचा। अच्छा 90 को ऐसे भी लिख सकते हैं, 90 का मतलब पाई बाई टू भी होता है। अब हमने लिखा बाई, ये पाई बाई टू ऐसे ही रहने दिया, टू थीटा की वैल्यू फिर से चेंज कर ली। अब अवकलन करेंगे तो लिखेंगे डी वाई बटे डी एक्स, इसका जीरो माइनस टू और इसका वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब जीरो ना तो जुड़ सकता ना घट सकता, तो ये माइनस यहाँ लगा दो और वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया। तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान देने का था ये, इसलिए मैंने एक ना लिख के दोनों लिख दिए। तो इन सूत्र का आप यूज करना समझ गए होंगे, इस तरह से ही इसको करेंगे।
इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है y बराबर cos inverse two x one plus x square. फिर से x बराबर टेन थीटा माना, तो y बराबर हो जाएगा cos inverse two tan theta और one plus tan square theta. Y बराबर हो गया कॉज इनवर्स एक्स, ये साइन टू थीटा के बराबर होता है। अब देखो ये साइन टू थीटा के बराबर है, अब देखो फिर ये मैच नहीं कर रहे हैं, इसीलिए देखो अब ये, ये दूसरा वाला काम आ जाएगा। इसकी जगह मैं कॉज 90 माइनस थीटा लिख दूंगा, क्योंकि साइन के बराबर होता है ना, तो मैं इस वाले का यूज़ कर लूँ, इसलिए मैंने दोनों लिख दिए थे। तो ये हो जाएगा y बराबर कॉज इनवर्स कॉज, अब की मैं 90 नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे बाद में 90 की जगह पाई बाई टू लिखना पड़ा था, तो मैं क्यों ना पाई बाई टू लिख दूँ। तो मैंने यहाँ लिख दिया pi by two minus two theta. अब देखो कॉज 90 माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, अब ये देखो कैंसिल आउट हो गए, तो बाई बराबर क्या बचा, pi by two minus two theta. अब डी वाई बटे डी एक्स करेंगे तो ये जीरो माइनस, नहीं अभी नहीं करेंगे, पहले हमने इसकी वैल्यू नहीं रखी, बाई बराबर पाई बाई टू पहले वैल्यू रख लो, टू थीटा की क्या हो जाएगी वैल्यू टेन इनवर्स एक्स, तो इसका जीरो हो जाएगा। आप कर दो डिफरेंशियल, तो ये zero minus two one plus x square, फिर से ना जीरो जुड़ सकता ना घट सकता, तो क्या करेंगे हम डी वाई बटे और ये माइनस का टू वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये आपका आंसर आ गया। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number 16। Question number 16, y equal to क्या है, tan inverse x, three x minus x cube और one minus three x square है। तो फिर से वही माना एक्स बराबर टेन थीटा, तो बाई बराबर हो जाएगा tan inverse three tan theta. यहाँ एक्स है तो वहां टेन थीटा रख दे, रख दिया हमने, कुछ नहीं करना है, जहां एक्स है वहां टेन थीटा रख दो, यहाँ रख दो, यहाँ पर भी यहाँ रखा जाएगा। क्या मतलब हुआ, फिर से सुन लीजिए, मतलब कुछ नहीं है, जहां एक्स है वहां पर रिप्लेस करना है, जहां जहां इसमें एक्स दिखाई दे रहा है वहां टेन थीटा रखना है, यही तो करा है सब में। अब ये क्या हो गया, ये क्या चीज है, ये टेन थ्री थीटा का फार्मूला है, ये टेन थ्री थीटा के बराबर है, ब्रैकेट में मैंने कर दिया, ये टेन थ्री थीटा का फार्मूला है, इसको टेन थ्री थीटा का फार्मूला है बंद कर दिया, ये कैंसिल आउट हो गए, तो थ्री थीटा बचे, थ्री ऐसे ही रहा, थीटा की वैल्यू निकाल दी टेन इनवर्स एक्स, D y upon d x तो three upon one plus x square. तो देखा सारे क्वेश्चन एक जैसे थे, इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन होगा आप सॉल्व कर लेंगे, बड़े बहुत आसानी से हल कर लेंगे। मैंने सब मेथड क्रम से सिखा रहा हूँ आपको। देखिए स्टूडेंट्स, जहाँ तक पढ़ाया उसी के आगे पढ़ाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, y equal to sec inverse one minus two x square minus one. देखिए इसमें टेन नहीं रखेंगे, टेन से नहीं आएगा ये, इसमें रखेंगे कॉस, तो एक्स बराबर रख दिया कॉस थीटा, इसमें ये मानेंगे तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, sec inverse one upon two cos square x, two cos square x नहीं थीटा रखना है, थीटा आएगा माइनस वन, तो वाई बराबर हो जाएगा सेक इनवर्स, ये हो जाएगा two cos square theta minus one, ये कॉस टू थीटा के बाद फार्मूला है, ये two cos square theta minus one बराबर कॉस टू थीटा होता है, रख दिया टू थीटा, वाई बराबर हो गया सेक इनवर्स, ये कॉस टू थीटा का वन अपॉन कॉस है तो इसे सेक लिख सकते हैं। अब ये देखो एक इनवर्स और एक सिंपल, तो ये कैंसिल हो गए, तो वाई बराबर क्या आया टू थीटा, वाई बराबर टू ऐसी रहा, थीटा की वैल्यू रिप्लेस कर दो तो हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स, डिफ्रेंशिएट कर दो तो क्या हो जाएगा इसका, इसका हो जाएगा टू और under root one minus x square, लेकिन कॉज है तो निगेटिव देगा, कॉज क्या देता है, निगेटिव देता है, तो ये आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, y बराबर लिखा है ई एक्स साइन एक्स, तो d y upon d x कैसे करेंगे, साइन एक्स को छोड़ देंगे, फिर किसका करेंगे, ई एक्स का करेंगे, फिर ई एक्स को छोड़ देंगे और किसका करेंगे, साइन एक्स का, और नीचे इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर, साइन एक्स को छोड़ देंगे, ई एक्स का ई एक्स ही रहेगा, ई एक्स को छोड़ देंगे, साइन एक्स का कॉज एक्स होता है, नीचे हो गया sine square x, E x common आ गया तो ऊपर बचेगा sine x minus cos x, और ये हो गया साइन स्क्वायर एक्स, इसको ऐसे ही रहने देंगे, मतलब जैसा चल रहा है, और d y upon d x, ये आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं नाइनटीन, क्वेश्चन नाइनटीन है वाई बराबर ई साइन इनवर्स एक्स, तो लिखेंगे d y upon d x. अब ई एक्स, इसको ई एक्स मानो, इसे पढ़ेंगे कैसे, ई एक्स, ये पूरा एक्स है तो ई एक्स का तो ई एक्स ही रहता है। अब इसका दोबारा करेंगे, डी भी लिख देते हैं, बड़ा डी, मैं बड़ा डी लिख रहा था लेकिन अभी मैंने नहीं लिखा है किसी में इसलिए नहीं लिखता हूं, वैसे कैपिटल डी भी लिख सकते थे। ये हो गया ई साइन इनवर्स एक्स, अब साइन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon under root one minus x square, answer आ गया। इसी तरह से हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी, बाई इक्वल टू है ई एक्स क्यूब। कैसे करेंगे, तो d y upon d x, E x cube का ई एक्स क्यूब ही रहेगा, एक्स क्यूब का दोबारा करेंगे। अब की देखो मैंने डी लिख दिया है, चलो डी से समझा देता हूँ, डी बाई डी एक्स लिखो या कैपिटल डी लिख दो, कोई फर्क नहीं है। अब यहाँ पर आ जाएगा एक्स क्यूब का, तो ये ई एक्स क्यूब ऐसे ही रहा और इसका हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, क्योंकि हमने तुम बताया पावर पहले आती है कम हो जाती है। इसी प्रकार से इसका करेंगे किस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बाई बराबर क्या है, sine tan inverse e x, d y upon d x, इसे पूरे को एक्स मानो तो साइन एक्स का कॉज एक्स, कॉज एक्स लिख दो। अब टेन इनवर्स एक्स का दोबारा करोगे, ये टेन इनवर्स एक्स का, इसका क्या होता है, वन प्लस ई एक्स का होल स्क्वायर। अब इस ई एक्स का दोबारा करोगे तो डी ई एक्स, आप सबको लिख दो, इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर दो, cos tan inverse e x, और एक ई एक्स यहाँ से आएगा, इसका भी तो ई एक्स ही होगा, ये ऐसे ही लिख दो। इसे टू एक्स भी लिख सकते हो, ई एक्स ई एक्स दो बार है ना, स्क्वायर है तो इसे लिख दो ई टू एक्स, तो ये आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी टू, ये डी बाई डी एक्स हो गया। अगला है बाई बराबर लॉग कॉज ई एक्स, कैसे करेंगे तो लिखेंगे d y upon d x, इसे एक्स पढ़ेंगे, लॉग एक्स, लॉग एक्स का होता है वन अपॉन एक्स, तो ये एक्स लिख देंगे। अब कॉज एक्स का दोबारा करेंगे, कैसे करेंगे तो यहाँ लिखेंगे d cos e x, cos e x का क्या होगा, साइन ई एक्स, तो साइन ई एक्स, और ये ऐसे ही लिख देंगे। अब ई एक्स का फिर से करोगे तो ई एक्स का फिर से करोगे तो यहाँ पर लिख भी दे रहे हैं डी एक्स। अब ई एक्स का एक बार और करोगे, ये ऐसे ही लिख दो d y upon d x, और मैं इसका आंसर यहाँ लिख देता हूँ, ई एक्स का ई एक्स ही रहेगा, वो ई एक्स यहाँ लिख देंगे, यहाँ ई एक्स यहाँ लिखो या यहाँ लिख दो, तो माइनस का e x sine e x और कॉज ई एक्स। चाहो तो इसे टेन ई एक्स भी लिख सकते हो, टेन ई एक्स, तो बराबर हो गया minus e x tan e x, ये आपका आंसर आ गया।
ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने सारे क्वेश्चन करा दिए आपको, बहुत डिफरेंशिएट के सभी करा दिए लगभग लगभग, इतने तरीके के तो हैं ही, फिर इसके आगे कुछ और कॉम्प्लिकेशन प्रॉब्लम है, कॉम्प्लिकेटेड है थोड़े, वो वो भी क्वेश्चन कराएंगे, माने क्रम से पढ़ा रहे हैं आपको। अगर आप इतना सब सीख लेते हैं तो आपको अवकलन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। Thank you for watching this video.